आज हालांकि हम सोच रहे थे न्यू चैप्टर स्टार्ट करें और कल 10 ईयर करें, बट मैं 10 ईयर के क्वेश्चंस करके कंटिन्यू में ख़त्म ही कर दूं ताकि बाद का रह ना जाए, क्योंकि पेंडिंग रह जाता है बाद में हर बार। That's why ये कर लेते हैं, ठीक है। चलिए आइए, इस क्वेश्चन में थोड़े से डेट्स की गड़बड़ी है, चलिए यहां से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 2 से। ध्यान से देखिए आप, ये 10 ईयर bcom में क्वेश्चंस आए हुए हैं, जैसे 2008 में Asha owns a house in Delhi, construction was completed 15 September 2019। यानी आशा ने एक घर लिया और घर कंस्ट्रक्शन कराने में 19 में कंप्लीट हो चुका था। During the previous year 22-23 the house let out residential purpose 1 April 2022 को टू 31 जनवरी 2023। ध्यान दीजिएगा, मैंने घर 1 अप्रैल 2022 से दिया घर, और कब तक घर को मैंने किराए पे दिया? 31/1/2023। कितने महीने हो गए बताओ, मंथ के टर्म्स में बताओ कितने महीने हो गए? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, और हमारा 31 जनवरी है, तो कितने महीने हो गए? 11 महीने तक किराए पे रहा। और जो किराया था वो था भैया 12,000 रुपए per month and self occupied residential purpose remaining part. बाकी के जो 2 महीने बचे उसने क्या करे, खुद रह लिया। बाकी के 2 महीने में उसने खुद अपना रियाइज कर लिया। एक सेकेंड, हेलो हेलो, चलिए अब आ जाएगी। ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने इसको 10 महीने कर दिया और ये आ गया। म्युनिसिपल वैल्यू दे दिया, फेयर रेंट दे दिया, म्युनिसिपल टैक्सेस दे दिया। सी बोरो 20,000, 2 लाख रुपए जो लोन लिया इसने, कब लोन लिया इसने? 1 अप्रैल को, 1/4/2019 को इसने लोन लिया, और लोन कितने का लिया? 2 लाख का। ध्यान दीजिएगा, 12% per annum for construction of the house, no part of loan repaid so far, अभी तक नहीं किया गया। अब घर देखो, मजे की बात देखो, हमने घर 2019 में लिया और 6-7 महीने में मेरा घर बनके तैयार हो गया। यानी इसके ठीक थोड़े दिनों के बाद 15 सितंबर को मेरा घर बनके तैयार हो गया। अब मेरा क्वेश्चन ये है, सितंबर में लोन लिया और सितंबर में घर बनके तैयार हो गया, क्या यहां प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होगा या नहीं होगा? क्या यहां पे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होगा या नहीं होगा?
19 में, और 19 में ही घर बन गया, तो 19 की रिटर्न मैंने फाइल कर दी होगी, और जब मैंने 19 की income tax return file करी होगी तो वहां पे हमें तो डिडक्शन मिल ही गया होगा, तो फिर यहां प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड नहीं है। कहता है लोन का रीपेमेंट नहीं हुआ लेकिन करंट ईयर का इंटरेस्ट निकलेगा। देखो क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा था और ये 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था जिस टाइम आया था ये। सबसे पहले हमने क्या लिया, municipal value MV, municipal value, municipal value is 1 lakh. फिर क्या ले लें, फेयर रेंट, फेयर रेंट कितना, 1,10,000। फिर क्या लेंगे हम फेयर रेंट के बाद, स्टैंडर्ड रेंट है नहीं तो स्टैंडर्ड रेंट अगर मैं लिख भी लूं यहां पे तो not applicable है ही नहीं भाई यहां। तो यहां एक्सपेक्टेड रेंट अगर मैं आपसे निकलवाऊं तो बोलोगे सर 1.1 लाख, और फिर मैं एक्चुअल रेंट लूंगा क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गया तो भैया 2-3 महीने कुछ नहीं मतलब है, हम सीधा क्या करेंगे 12,000 इंटू में 12 लेने वाले हैं, 1.44 लाख, यही होगा ना, बताइए। हम सीधा 1,44,000 लेंगे क्योंकि मैंने आप सभी को बताया था कि अगर घर में एक दिन भी रह लोगे आप तो, या फिर आपने सारे टाइम आप घर पे रहे, सिर्फ आपने 10 दिन के लिए भी किराए पे दे दिया तो पूरे साल का रेंट उससे निकाला जाएगा। तो एक तरीके से मान सकता हूं कि ये कहीं ना कहीं कहते हैं कि जो जेन्युइन है उसका नुकसान हो रहा है। यहां पे जीएवी क्या आएगा सर, जीएवी 144 माइनस एमटी कर दो, और यहां पे कोई भी नहीं बोला हुआ है। जब ध्यान दीजिएगा, जब भी क्वेश्चंस में कुछ भी ना बोला जाए कि भैया न्यू रिज्म है ओल्ड रिज्म है, तो अब आपको न्यू रिज्म से ही करना होगा। अगर क्वेश्चन बोलता है कि ओल्ड रिज्म ऑप्ट आउट इस तरीके से, तो बात अलग होगी। एमटी कितना दे रखा है आपको सर, एमटी दे रखा है आपको 6000, तो ये क्या आ गया एनएवी, एनएवी आ गया हमारा 1,38,000। अब यहां पे दो चीजें माइनस कर देंगे क्योंकि हमारा चाहे न्यू रिज्म हो चाहे ओल्ड रिज्म हो, डिडक्शन तो मिलना तय है। तो माइनस कर देंगे 24A और माइनस कर देंगे 24B। और जो जितने भी नए बच्चे हैं ना उनको ये चैप्टर समझ में नहीं आएगा, जो अभी ज्वाइन हुए, अगली क्लास में न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा तो बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो 138 ये है 30% 41,400। अब इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, करंट ईयर का निकाल लो, 2 लाख का पूरे 12%, तो कितने बने ये 24,000, तो माइनस करिए 24,000, माइनस 24,000, 72,600, ये हमारा आंसर डन, 72,600 आंसर कंप्लीटेड। यहाँ पे थोड़ा सा आप कुछ बच्चे ईयर वगैरह देख रहे होंगे असेसमेंट ईयर, तो अभी डेट का मैंने कहा मेरे पास ना करेक्शन लग के अभी फाइनल पेपर आया नहीं है, इसलिए मार्केट में भी नहीं आया, कुछ डेट ऊपर नीचे हो सकते हैं जिसको हम रेक्टिफाई करेंगे फिर। अभी डेट्स का काफी इसके अंदर है, ठीक है, डेट यहाँ पे होना चाहिए था, चलो डेट को देखते हैं, आंसर ये रहेगा हमारा। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। कहता है Mister R own house property Delhi, from the following information submitted to you compute the income from house property for assessment year 24-25। आपको म्युनिसिपल वैल्यू दे दिया, फेयर रेंट दे दिया, standard rent. The house property let out with respect 1/4 से 8,000 रुपए पर मंथ के लिए let out कर दिया, which was vacated by the tenant. 30 सितंबर को इसने खाली कर दिया, यानी 6 महीने के लिए घर हमारा किराए पे था। The remaining vacated for 2 month, 2 महीने रहा और फिर इसने क्या करा, फिर जाके इसने अगेन किराए पे दे दिया 11,000 रुपए महीने के हिसाब से। म्युनिसिपल टैक्स पेड दिखा दिया, 20% है हमारा पेड, इसका कोई काम नहीं है। इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग दे रखा है। तो सबसे पहले क्या लोगे, एमवी म्युनिसिपल वैल्यू। आपको एग्जाम में मैं ना कई बार डरता हूं कि भाई मैं फॉर्मेट में तो नहीं करता, मैं क्वेश्चन समझाता जाता हूं। आप एग्जाम में जरूर, जैसे 10 ईयर में मैंने प्रॉपर फॉर्मेट फॉलो किया हुआ है, जब आएगा तो देख लेना, उसी के अकॉर्डिंग लेके चलना आपको एग्जाम में पूरा। एमवी कितना है हमारा, चलो मैं एक क्वेश्चन बता भी दूं इसको कैसे करा जाएगा। सबसे पहले लिखा जाएगा computation of income from house property from house property of Mr. R for assessment year 2024 and 25। पहले तो इतने ये सारी हेडिंग है ये ऊपर का, फिर आप इसको आपके ऊपर मर्जी, आप जीएवी से स्टार्ट करते हैं या फिर फेयर रेंट वगैरह लिखते हैं। Amount particular, municipal value, municipal value 90,000, fair rent 1,10,000, standard rent 1 lakh, standard rent 1 lakh, expected rent bracket में ऐसे लिख देते हैं रिस्ट्रिक्टेड टू, या ये लाइन छोड़ दो, नहीं लिखोगे तब भी चलेगा, फिर वो ज्यादा बुकिश लैंग्वेज हो जाएगा। तीनों में से क्या होगा हमारा 1 लाख। एक्चुअल रेंट, तो एक्चुअल रेंट की बात करते हैं तो हमारे 6 महीने तक रहे होंगे 8,000, कितने हो गए 48, और 2 महीने खाली थे, बच्चे 4 महीने, क्योंकि इसने दिसंबर से किराए पे लगा दिया फिर से, तो 4 महीने रहे हमारे 11,044, तो कितने हो गए हमारे ये 92,000। अब ध्यान से देखो 92,000 जो हो गया हमारा, इसके अंदर अगर हम वैकेंसी नहीं रखते, अगर हम वैकेंसी नहीं होता तब मेरा 1 लाख से ऊपर जाता या नहीं जाता? जाता कंफर्म, यानी हम गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग बेटर हैं, तो हमारा अब अकॉर्डिंग चलेगा। तो यहां पे लिख लो सीधा 92, अब लोअर कॉन्सेप्ट लगा दो, यानी जीएवी आएगा 92।
सर, ये सेम क्वेश्चन आपने करवा, एक बच्चे का इसमें डाउट है कि कैसे 92,000 ARR बड़ा होगा।
हाँ ARR बढ़ा हुआ, क्योंकि अगर मान लो पूरे साल किराए पे होता तो मान लेते हैं 48,000 ये और 44,000 ये, 2 महीने खाली था, अब 2 महीने कोई भी मान लो 8,000 या 11,000 कोई भी मान लो आप, तो 2 महीने कोई भी मानोगे, अगर खाली ना होता तो मान लो 8,000 ये भी ऐड कर लो, तो हमारा 1,08,000 हमारे हिसाब से किराया बन रहा होता है। As a SSC, as a tax payer मैं बोल रहा हूँ सरकार जी मेरा तो 1,08,000 रुपए के हिसाब से रेंट आता है, गवर्नमेंट ने बोला हमने कॉम्बिनेशन लगाया तो एक बनना चाहिए, तो आप ज्यादा बता रहे हो तो यानी आप झूठ नहीं बोल रहे हो। अगर मेरा किराया आ रहा होता 99,000 रुपए सबको जोड़कर, या मान लो 90,000 आ रहा होता, तो सरकार बोलोगे भाई तुम्हारे 90 भी हम नहीं लेंगे क्योंकि हमारे हिसाब से 1 लाख है, तुम झूठ बोल रहे हो। तो उस सिचुएशन में क्योंकि मेरा टोटल रेंट जो है वो उनके एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा बन रहा है, तो अब जो एक्चुअल रेंट रिसीव हुआ है इनमें से आपका अगर ये कम है तो लोअर आ जाएगा और अगर ये ज्यादा है तो ये हायर आ जाएगा, आएगा यही जीएवी में माइनस एमटी। पहले करवा रखा है क्वेश्चन, सेम है, सेम है बिल्कुल। चलो आप कर दिया इतना तो कर ही देते हैं। 20% 18,000, माइनस इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना है 30,000, कितने बन गए 48 माइनस कर दो 92 में से 44,000, ये आ गया income from house property. Book का क्वेश्चन सेम है, ओके बिल्कुल डेफिनेटली बुक में से काफी क्वेश्चन सेम रहते हैं। आप ये कह सकते हो कि बुक के अंदर भी 10 ईयर के ही क्वेश्चन डाले जाते हैं, और ये भी कह सकते हो 10 बुक में से भी पेपर बनाए जाते हैं, दोनों पॉसिबिलिटी है। 24A, अरे हाँ ये तो रह गया, बच्चे कह रहे हैं सर 24A भी तो डिडक्ट होगा, -24, ये थोड़ा सा प्रेजेंटेशन खराब हो गया, मैं सोच रहा था, चलो माइनस करो पहले इसको, ये आ गया NAV, तो 18 माइनस कर दोगे तो कितने बचेंगे, कैलकुलेटर नहीं लेके आते हो आप सब, करो माइनस 74। अब यहाँ पे आ गया NAV 74, अब माइनस करेंगे 24A 30%, अब माइनस करेंगे 24B 30,000, ये आ गया 21,800, ठीक है।